दोस्तों, किसी भी मोबाइल को Full Reset kaise kare, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं। चाहे आपके पास रेडमी का फ़ोन हो, सैमसंग का फ़ोन हो, वीवो हो, ओप्पो हो, रियलमी हो या फिर शाओमी, एमआई, किसी भी कंपनी का आपके pass Phone क्यों ना हो, कैसे आप उसे Full Reset करेंगे इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, बिल्कुल सेम प्रोसेस होने वाला है सभी फ़ोन के लिए, तो वीडियो को आप एंड तक देखना। और Phone को reset करने का फ़ायदा ये होता है कि मोबाइल दोस्तों एकदम सुपर फास्ट नए जैसा हो जाता है। अगर आपका मोबाइल हैंग करने लग गया है ना, तो आप अपने मोबाइल को एक बार Full Reset कर देंगे तो आपका मोबाइल एकदम नए जैसा चलने लगेगा, दोबारा हैंग नहीं करेगा। ठीक है, तो कैसे आप Full Reset करेंगे, आइए मैं आपको दोस्तों अपना जो फ़ोन है Full Reset करके दिखा देता हूं। तो उसके लिए बस आप इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप अपने मोबाइल को Full Reset करेंगे। ठीक है, तो यहां पर मैंने दो अलग-अलग कंपनी के फ़ोन ले रखे हैं। सबसे पहले मैं आपको सैमसंग का बताऊंगा कैसे आप सैमसंग के मोबाइल में Full Reset करेंगे। उसके बाद मैं आपको अदर्स का बताऊंगा, जैसे रेडमी हो गया, शाओमी, पोको, एमआई, ठीक है, या फिर वीवो, ओप्पो, कैसे उसमें आप रीसेट करेंगे वो सब मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप सैमसंग का देख लीजिए। तो सैमसंग मोबाइल को Full Reset करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है। ठीक है, सेटिंग ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगा, जनरल मैनेजमेंट, आप देख सकते हैं। तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करके आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिया है रीसेट का, आप देख सकते हैं, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ जाता है दोस्तों फैक्ट्री डाटा रीसेट, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए कि आपको बताया जाता है कि आपके फ़ोन से रीसेट करने के बाद क्या-क्या चीज़ें डिलीट हो जाएंगी। आपको बता दूं दोस्तों, किसी भी मोबाइल को Full Reset करने से पहले आपको अपना एक बैकअप बना लेना है, यानी कि आपके मोबाइल में जो भी फोटो, वीडियो या फिर जो भी आपका इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट, ऑडियो है, इन सबको दोस्तों आपको एक बैकअप बना लेना है किसी दूसरे फ़ोन में, कंप्यूटर में या लैपटॉप में, ठीक है, कहीं और बैकअप बना लेना है। उसके बाद ही अपने मोबाइल को रीसेट करना है, क्योंकि ये सब दोस्तों आपके मोबाइल से हमेशा के लिए डिलीट हो जाता है, समझ रहे हो। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, बिना बैकअप लिए आपको अपने मोबाइल को रीसेट नहीं करना है। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे कि मान लीजिए आपने बैकअप ले लिया है, अब रीसेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको आ जाना है। उसके बाद नीचे दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन दिया है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर डिलीट ऑल का ऑप्शन आ जाएगा, इसके ऊपर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है और आपका मोबाइल इसी प्रकार से स्विच ऑफ हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको थोड़े टाइम तक वेट करना है, क्योंकि दोस्तों रीसेट होने में पाँच से दस मिनट लग जाता है या फिर कई बार इससे भी जल्दी हो जाता है। ठीक है, तो आपको अपने फ़ोन को जो है रख देना है। तब तक मैं आपको दूसरे फ़ोन का बता देता हूँ कि दूसरे फ़ोन में कैसे आप मोबाइल को रीसेट करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख लीजिए, ये मेरे पास दोस्तों पोको का फ़ोन है। पोको, रेडमी, शाओमी, एमआई, इन सब का जो है प्रोसेस बिल्कुल सेम होता है, वीवो, ओप्पो, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको दो अलग अलग फ़ोन में बता रहा हूँ। सैमसंग का मैंने आपको बता दिया, अब इस फ़ोन में जो प्रोसेस बताऊंगा वो सभी फ़ोन में वर्क करता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, सेटिंग को ओपन कर लेना है मोबाइल को रीसेट करने के लिए। आप डायरेक्टली चाहें तो यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सर्च नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ पर नीचे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा अबाउट फ़ोन, या फिर कई फ़ोन में ऊपर ही होता है, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे दोस्तों आपको देखने को मिलेगा Factory reset, आप देख सकते हैं, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब इनकेस दोस्तों अगर आपके मोबाइल में ये नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर सर्च कर लेना, ठीक है। बहुत लोग सर्च नहीं कर पाते, तो यहाँ पर मैं आपको सर्च करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर रीसेट बस आप लिख देंगे ना, तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं Factory reset, तो इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। वहीं पर आप आ जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आने के बाद नीचे दोस्तों आप देखेंगे तो आपको बताया जा रहा है कि आपके फ़ोन से क्या-क्या चीज़ें डिलीट हो जाएंगी जब आप रीसेट करेंगे। Account, contact, photo, video, app and जो भी है, तो इन सब का दोस्तों आपको बैकअप बनाना है। बैकअप बनाने के बाद यहाँ पर लास्ट में एक बटन दिया है इरेज ऑल डाटा, इसके ऊपर बस आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से मोबाइल जो है आपका स्विच ऑफ हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसे दोस्तों हमने रीसेट कर दिया है, ठीक है। अभी ये रीसेट हो रहा है, इस वाले फ़ोन को अभी हम रीसेट नहीं करेंगे, लेकिन रीसेट करने का पूरा जो प्रोसेस है वो मैंने आपको बता दिया। इस फ़ोन का जो प्रोसेस है ये पोको हो गया, शाओमी हो गया, एमआई हो गया, रेडमी हो गए, इन सब का बिल्कुल सेम होता है, वीवो, ओप्पो एंड ऑल, किसी भी फ़ोन का, ठीक है। सैमसंग का मैंने अलग से आपको बता दिया। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप किसी भी कंपनी के मोबाइल को आसानी से रीसेट कर सकते हैं। अब रीसेट होने में थोड़ा सा समय लगता है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेना है। सो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा ये जो मोबाइल है ये Full Reset हो चुका है, एकदम नए सिरे से दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। Welcome लिखा हुआ आ रहा है। और यहाँ पर जैसे हम एक नया फ़ोन लेते हैं तो उसे सेटअप करना पड़ता है ना, बिल्कुल वैसे दोस्तों जब आप मोबाइल को Full Reset करेंगे तो आपको यहाँ पर स्टार्ट के बटन पर क्लिक करना होगा एंड बाकी की जो सेटअप की चीज़ें हैं वो सब दोस्तों यहाँ पर आपको करना होगा, समझ गए। तो इस प्रकार दोस्तों आप अपने मोबाइल को Full Reset कर सकते हैं। मैंने आपको पूरा जो प्रोसेस है वो लाइव करके दिखा दिया सभी फ़ोन के लिए, ठीक है। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर देना ताकि सबसे पहले आप हमारी वीडियोस को देख पाएं। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।